यह अब मिलले के इसमें डिस्टेर्श करने वाले है कि अर्थ इसक्रस्ष करने वाले हैं एग प्लियूंघ की defender में देखने की कुछषिस करेंगी पर निन्य टो स्वेंज दू चीज़े हैं अर्थ करस्ट कम पर बात हो है। इसवे ओड करोपा करने आ kang tik 2030 के बात होगी और अर्थ क्रस्ट को हम क्या कहते है लिथो स्फेयर कहते है तो लिथो स्फेयर यह मेली इसमें दो पार्ट होता है एक पार्ट जो होता ही अबर पार्ट और सेकिंड जो होता ही यह लोगर पार्ट होता है चिक है तो अब यह समझ लीजिए कि यह कुछ ऐसा है, यह हो जाएगा आपको अपर पार्ट, लितोस्वेर का अपर पार्ट, यह हो जाएगा लोवर पार्ट, ठीक है, यह कॉंटिनेंट है, और यह ओशियन है, ठीक है, इस इस ओशियन, तो जो अपर पार्ट होता है, यह क्या होगा, इससे कॉंटिनेंट बनते ह यहां पर chemical composition क्या होगा यहां पर chemical composition होगा श्रियॉल यानिकि silica and aluminium यहां के density क्या होगी कम होगी density कम होगी density आपको करी यहां पर 2.8 के आसपास में मिलेगी यहां पर density आपको 3 के आसपास में मिलती है तो density भी यहां पर आपको कम देखने को मिलेगी साथी अब जो लोवर पार्ट होता है यहां पर इससे क्या बनता है यह लोवर पार्ट है देखी इससे लोवर पार्ट से ओशनिक फ्लूर बनते है इससे क्या बनता है ओशनिक फ्लूर बनता है यहां के density compared to upper part यह ज्यादा होगी अगर अपर पार्ट हम compare करें यहां के density क्या होगी उससे ज्यादा होगी ठीक है chemical composition की बात करें तो यह होता है density इसकी क्या होती है कम होती है compare to lower part फिर originic floor यह किससे बनता है यह lower part से बनता है जिसका chemical composition क्या है सीमा यानिकी silicon and magnesium और इसकी density compare to upper part यह ज्यादा होती है तो यह होगा लिटोस्फियर की इसका किस तरीके से structure होता है अब हम देखेंगे लिटोस्फियर यह बना हुआ है यह रोक से बना हुआ है अब रोक कितने तरीके के होता है तो रोक हम पता है कि तीन तरीके के रोक होते है एक ignis rock होता है एक sedimentary और एक metamorphose rock होता है ठीक है तो इसमें सबसे पहले हम discuss करेंगे ignis rock के बारे में तिन तरीके के rocks हैं ignis rock, sedimentary rocks and metamorphose rocks तो सबसे पहले हम discuss करेंगे ignis rocks सबसे पहले हम ignis rocks के बारे में लेखते हैं तो ignis rock का मतलब यह होता है कि जो rocks volcanoes से बनते हैं ठीक है जो rocks made by volcanoes ठीक है जो volcanic activities से बनते हैं यह कहलाते है ignis rocks अब यह भी क्या होता है कि इन में भी कुछ types होते हैं अब कुछ types देखते हैं जैसे कि on the basis of occurrence पहला type on the basis of occurrence ठीक है इसमें आ जाएगा सबसे पहले plutonic rock आएगा plutonic rock और फिर आएगा जिसको कहते हैं volcanic rock ठीक है plutonic rock का मतलब होता है intrusive rock intrusive rock intrusive का मतलब यह होता है जो और the surface के नीचे बनते हैं उनको intrusive rock कहते हैं ठीक है जिसको इंदी में अभियांत्रिक rock यह मतलब चटान भी कहा जाता है तो यह होगे intrusive rock इसमें जैसे की आपको आएंगे granite diorite ठीक है gabbro इसमें यह आते हैं साथे साथ अब जो intrusive rocks होते हैं यह क्या होता है यह lighter in color उसको ठीक है उसको बार में देखते हैं फिर organic rocks में आते हैं और यह क्या कहलते हैं इक्स्ट्रूसिफ rocks कहलते हैं जो लावा फ्ल्यूड होते हैं उनसे प्लाइटूस में देखनों के मिलती हैं जैसे कि इंडिया में डेकन प्लाइटूस इन्डिया का डेकन प्लैटू इस ऐसी बना Norden ऐलेंड में एक एंट्रीं प्लैटू मिलेगा Northern Ireland में तो इस सारे सारे क्या है यह सब सारे सारे यह लावा प्लाटू से हैं जो लावा से बने हुगा है यह है on the basis of occurrence एक होता है on the basis of composition ठीक है एक होता है on the basis of composition इसमें आता है एक acidic कुछ लावा से यह हुआ कि आदा होते हैं और एक हता है basic ठीक है acidic का मतलब यह हुआ कि उसमें silica की quantity ज़्यादा होती जब silica की quantity ज़्यादा होगी तो फिल्वा होता है यह फ्लीड होता है यह होने के जैसे कि granite, rhyolite, ग्रियोलाइट क्या हो गया? यह intrusive rock हो गया और rhyolite यह क्या हो गया? यह extrusive rock हो गया जिनकी acidic प्रपर्टी बहुत ज़ादा होती है. basic large होते हैं, इसमें basic oxides आपको ज़्यादा देखने को मिलेंगे. यहांने कि इसमें basic oxides आपको ज़्यादा देखने को मिलेंगे, जैसे कि aluminium हो गया, ठीक है, magnesium हो गया, या फिर आपको iron हो गया, यह आपको इसमें ज़्यादा देखने को मिलते हैं. और यह basic जो lava होते हैं, यह fluid नहीं होते हैं, ठीक है, यह dancer होते हैं, यह denser होते हैं, और इनका color जो होता है, यह light नहीं होता है, यह dark होता है, इनका color dark होता है, ठीक है, तो यह एग निस rocks, जो इनको दो बेशिस पर define किया गया, classify किया गया, एक composition के basis पर, यानि कि acidic and basic और एक ता अकरेंस के basis पर, जिसमें pultonic rocks और volcanic rocks दो चीज़े हैं, तो यह हो गया, आपको agnes rocks, इसके बाद, sedimentary rocks, इसके बाद, sedimentary rocks, sedimentary rocks का मतलब होता है, जो accumulation से बनते हैं, ठीक है, accumulation मतलब कई सी sediments लाया गया, उनको एक जग़ा एकठा किया गया, वहाँ पर litrification process वहाँ, उसकी वज़ा से क्या हुआ, यह जो rock बना, वो sedimentary rocks कहलाते हैं, ठीक है, तो इनको भी process के basis पर, कई पार्ट में डिवाइड किया गया, यानि कि इनको भी classify किया गया है, और the basis of process, मतलब जिस जिस process से यह बनते हैं, उस process के according इनको classify किया गया, तो एक है, mechanically formed sedimentary rocks, एक है, जिसको कहते हैं, organically formed sedimentary rocks, और एक होते हैं, जिनको कहते हैं, chemically formed sedimentary rocks, ठीक है, तो mechanically formed sedimentary rocks का यह मतलब होता है, कि माले जी कोई यहाँ एक rock A है, कोई B है, rock कोई C rock है, यहाँ से कुछ sediment निकले, erosion या किसी वज़े से, यहाँ से कुछ sediment निकले, यहाँ से कुछ sediment निकले, और यह तीनों जाके एक जगा, accumulate होके एक नए rock का, यह formation करते हैं, तो इस तरीके से जो rock बनता है, उसको कहते हैं, mechanically formed rocks, यानि कि यहाँ पर जो भी sediment की accumulation से, जो rock बना, वो sediment क्या होता है, वो कई दूसरे दूसरे rock से, निकले होए होते हैं, उनको एक जगा ले जाके, एक नए rock का formation होता है, तो इस तरीके से जो rock बनता है, उसको कहते हैं, mechanically rocks, ठीक है, जैसे कि sandstone, जैसे कि sandstone होता है, यह इसी तरीके का rock होता है, जो mechanically formed होता है, ठीक है, अब sandstone भी यह होता है, जब यह sandstone, जब courser type का होता है, ठीक है, यह जब sandstone, मतलब थोड़ा सा बड़ा होगा इसको कहते हैं गुरिट कहते है इसको एफ्याइद फिर सेंडाया श्राइब की यह इसको इसको सब्सक्राइब ठीक है इसके साथ अब जो पेबल्स होते हैं ठीकि पेबल्स मतलब छोटी-छोटी जो कंकड होते हैं उनको हम पेबल्स कहते हैं लेकिन वही पेबल्स अगर बड़े हो जाए बड़े-बड़े पेबल्स यानि कि लार्ज पेबल्स लार्ज पेबल्स को मिला कर एक नया रोग बनाए जाता है उन रोग को कहते हैं ठीक है तो जब यह पेबल्स राउंडिड फॉर्म में हो कौन से फॉर्म है और राउंड डिड यानि कि पेबल्स गोल हो इस फेर टाइप के हो तो इस फेर टाइप के पेबल्स मिलने की वज़े से जो रॉक बनता है उस रॉक को कहते हैं कॉंगलोमिरेट उस रॉक को कहते हैं कॉंगलोमिरेट ठीक है और यही पेबल्स जब एंगुलर फॉर्म में होते हैं एंगुलर फॉर्म में जो पेबल्स मिल के नहरों कर निमार करते हैं तो वो क्या होते हैं का उगले मिरेट कहलाता है लेकिन जब यह large pebbles, angular form में हो, angular form का मतलब यह होता है, या तो triangle shape में हो, या फिर, यह sphere, या फिर, rectangular shape में हो, यानि कि कहने के मतलब इनके जो, यह aises होते हैं, यह काफी सारप होने चाहिए, इनको angular form कहते हैं, ठीक है, तो इस तरीके से, जो rock बनता है, उसको कहते हैं, क्या कहते हैं, उसको, brassia, उसको कहते हैं, हम brassia, ठीक है, तो दो तरीके का rock यहां पर देखने को मिला, एक मिला conglomerate औ होते हैं, ठीक है, गोल होते हैं, तो उनसे जो rock बनता है, उसको कहते हैं, ठीक है, ठीक है, तो यह पूरा phenomena जो हुआ, यह mechanically formed sedimentary rock का हुआ, ठीक है, ठीक है, और यह जो rocks बनते हैं, sedimentary rocks, वो क्या होते हैं, वो living organisms से बनते हैं, ठीक है, organically formed जो होता है, इसमें जो rock बनते हैं, यह living organisms, organisms से बनते हैं, जैसे की corals हुए, ठीक है, या फिर shellfish हुए, इन सब वज़े से, जो rock बनते हैं, वो organically formed होता है, ठीक है, जैसे की limestone, जैसे की limestone हुआ, चाक हुआ, ठीक है, यह सब क्या होते हैं, यह organically formed होते हैं, अब आते हैं, यह क्या होते हैं, solution से बनते हैं, solutions, solutions मतलब, जो liquid होता है, liquid solution, ठीक है, तो इसमें क्या होता है, कि इसी दूसरे rock से solution आता है, और उस solution के वज़े से एक दूसरे rock का formation होता है, जैसे की, हमाले जी कहीं पर, जो salty water bodies होते हैं, water bodies, जिसमें salt की quantity ज्यादा होते हैं, जैसे की date sea, जैसे कि माले यह date sea, date sea, यह एक salty water body है, तो यहाँ पर जो evaporation होगा, evaporation की वज़े से, क्या होता है, कि सिर्फ salt का accumulation आपको ज्यादा देखने की मिलेगा वहाँ पर, तो उस वज़े से rock का formation होता है, वो rock क्या हो सकता है, यह तो हम यह कह सकते हैं, इससे potas ऐसे भी आता है, इससे potas भी बनता है, ठीक है, इससे आपको फिर sodium भी बनते हैं, sodium magnesium, sodium magnesium भी बनते हैं, ठीक है, तो यहाँ पर आपको देखने की मिला, कि evaporation से क्या होता है, कि यह जो salt होते हैं, इनका solution, यह जो solution था, पहले यह solution था ही है, salt घुला गुला होता वाटर में, तो यह जो solution क्या है, evaporation के बाद, एक नए rock का formation करता है, उस rock के formation को क्या कहते हैं, chemically sedimentary rocks, या कि chemically formed sedimentary rocks, ठीक है, जैसे कि potassium, sodium, magnesium rocks का इस तरीके से formation होता है, ठीक है, यह हो गया, sedimentary rocks, इसके बाद देखते हैं, metamorphosed, इसके बाद है, metamorphosed rocks, इसमें क्या होता है, कि mainly आपको temperature, temperature और pressure का पुरा का पुरा रोल होता है, ठीक है, कहीं पर temperature जादा हो जाए, कहीं प्रेशर कम हो जाए, तो इनका interplay देखने को मिलता है, तो उस विज़े से, जो rocks बनते हैं, वो metamorphosed rocks कहाते हैं, ठीक है, जैसे कि limestone, limestone convert होके, कौन से रोप में बनता है, यह बनता है, marble, granite, convert होके, यह बनता है, quartzite, यह बनता है, quartzite, sitar cool, यह convert होके बनता है, graphite, ठीक है, जैसे कि clay, यह convert होके बनता है, slate, यहाँ पर आपको जो process देखने को मिलेगा, इसमें temperature और pressure का ज्यादा rule देखने को मिलता है, और इस वज़े से जो rocks बनते हैं, वो metamorphosed rocks कहलाता है, ठीक है, तो इस तरीके से जो rocks था, और rocks के जो तीनो टाइप थे, igneous rocks, sedimentary rocks और metamorphosed rocks, यह तीनों complete होए, अब हम देखते हैं plateaus, ठीक है, types of plateaus, तो types of plateau, इसमें पहला आता है, यह आएगा volcanic plateaus, ठीक है, यह आएगा volcanic plateaus, यानि कि जो plateaus volcanic activities की वज़े से बनते हैं, जैसे कि इंडिया का deck and plateau, volcanic activities से बना हुआ है, या फिर हम columbia snake plateau of USA, जैसे कि इंडिया का deck and plateau, या फिर USA का columbia snake plateau, ये क्या होते हैं, ये volcanic accumulation से बने होते हैं, ठीक है, तो यहाँ पर जो lava होता है, वो कैसा होता है, ये बसांटिक होगा, ये एस्टिक होगा, अब देखें plateaus बनने के लिए जरूरी है कि lava का इक्स्टेंशन जो हो, ये काफी दूर तक हो, तो जब lava fluid होता है तब ही वो काफी दूर तक बहह के जाएगा, ठीक है, और जब जब ज़्यादर दूर तक बहह के जाएगा, तो इसलिए lava की property क्या होनी चाहिए, fluid होनी चाहिए, fluidic वो लावा होनी चाहिए, यानि कि lava की प्रपरदी वो acidic होनी चाहिए, अगर basic lava हो तो वो fluid नहीं होता है, वो वो विसकस होता है, वो ज्यादा गाड़ा होता है, ठीक है, वो ज्यादा देंस होता है, तो ज्यादा दूर तक नहीं जा पाता है, ठीक है, तो वलकैनिक प्लैटूस बनने के लिए, जो लावा की प्रपर्टी है, वो एसिडिक होनी चाहिए, ठीक है, तब ही फ्लिूड होगा तब ही जादा दूर तक बहके जाएगा उससे ही लावा बनेगा तो जैसे की डेकन प्लैटू, कॉलंबिया स्नेक प्लैटू या फिर आइरलेंड का जो इंट्रिम प्लैटू है इस तरीके से बने हो गया है इसके बाद कुछ होते हैं इरोजनल प्लैटू या जिसको डैसेकटिट प्लैटू भी कहते हैं यह बनते हैं ड्यू टो वेदरींग और इरोजन की वज़ा से ठीक है तो इसमें देखिए वेदरिंग और इरोजन जो होता है ये दो तरीके से होता है एक तो हुमिट क्लाइमेट जहां पर मिलेगा वहां पर होगा और एक जहां पर ड्राइक क्लाइमेट मिलेगा यानि कि एक क्लाइमेट जो हुमिट क्लाइमेट होगा तो हुमिट क्लाइ यह आपको स्कॉट लैंड में ज्यादा देखने को मिलेंगे। जैसे कि स्कॉट लैंड का हाई लैंड है, वो इसी तरगे के प्लैटू है, जो ग्लैशियेशन की वज़ा से बना होगा है। और एक माली जी आप दूसरा जो होगा ड्राइ रिजन, ड्राइ मतलब अरिडिया सेमी अरिड रिजन होगा। यहाँ मेंलि जी प्लैटूस का इरोजन होता है, जिसे यह डिसेक्टिग प्लैटूस बनते हैं, वह मेंलि बनते हैं rivers and wind की वज़ा से, ठीक है तो जहाँ पर dry condition होता है, यहाँ मेंलि river and wind की के कोडिशन से वहाँ पर यहां ज़्यादा बर्ड्स या फिर में शेटार, यह सब जब ज़्यादा देखने को मिलता है ठीक है, जैसे कि यह सब आपको मेल जाएगा आपचले जाएए कि साफ वेस्ट ओफ ईवे से, ठीक है, आप चले जाएए, साफ वेस्ट ओ उफ ईवे से, यहां पर इस तरह का इस जो यह आप मेक्सिको का जो नॉर्दरन वेस्ट पार्ट होता है कि जो यूसे से लगा हुआ होता है केलिफॉनिया रीजन के सपास वहां पर आपको मिलेगा तो वहां पर बर्ट सैन में सितर टाइब के लैंड फॉर्म्स देखने को मिलेंगे वह बनते हैं यह क्या है यह प्ल जो बनते हैं डैसेकटिट प्लैटूज यह आपको जादर चर इसको अड़लैंड में देखने को मिलेंगे तो यह दो टाइप में फॉनके अगों एक होता है इसके अलावे और टेक्टोनिक प्लैटूज इसके बात एक है थार्ड टेक्टोनिक प्लैटूज ठीक है यह होता है tectonic plateaus तो यह crustal movement की वज़ा से होता है tectonic plateaus में plates के जो movement होता है इनकी वज़ा से बनता है तो यह बनता है due to earth movement ठीक है जैसे कि India का Deccan Plateau ऐसे ही तो बना हुआ है यह Deccan Plateau movement के वज़ा से बना हुआ है यहाँ पर volcanic activities भी होई जिनकी वज़े से ये लाव प्लैटू भी इनको कहा जाता है तो इसमें अब ये देखेंगे कि एक इंटर मून्ट प्लैटू भी होता है एक इंटर मून्ट प्लैटू भी होता है इंटर्मोंड प्लैटू का मतलब यह होता है कि वो प्लैटूस दो रो यह हिल्स की बीच में होते हैं यानि कि between two hills, दो hills की बीच में जो प्लेटूस होते हैं, उनको कहते हैं intermond प्लेटू, जैसे कि Tibetan प्लेटू, Tibetan प्लेटू कहा है, एक south में आपको पढ़ जाएगा हिमालेन, और north में पढ़ जाता है कुलूंचान, ठीक है, जैसे कि Tibetan प्लेटू, Tibetan प्लेटू के south में हो जाएगा आपको हिमालेन, ठीक है, north में हो जाएगा कुलूंचान, इन दोनों रेंज की बीच में Tibetan प्लेटू, उसे तरह बोलविया प्लेटू, यह बोलविया प्लेटू कहां पर ही है, यह आपको एंडिस मांटेन के, दो हिल्स की बीच में पढ़ जाएगा, ठीक है, तो इस तरीके से आपको एक्जामपल हो गया, Tibetan एंड कोलंबिया प्लेटू, जो इंटर मॉंट प्लेटू, यह निकि दो हिल्स की बीच में प्लेटू मिलते हैं, इस तरीके से दो हिल्स यहाँ पर मिल गया है, ठीक है, मॉंटेंज कितने तरके होते हैं, पहले तो यह दिखेंगे, कि जो मॉवमेंट हुआ, अर्थ के मॉवमेंट की वज़े से, जो मॉंटेंट फॉर्मेशन का, आप यह कह लेजिए, कि जो टाइम है, यह अलग लग लग रहा है, ठीक है, तो उनकी बैसिस, पर टाइम की बैसिस पर भी, मॉवमेंट फॉर्मेशन को, क्लासिफाई किया गया है, जैसे कि, 320 मिलियन बाइज के टाइम पर, जो मॉवमेंट बने हैं, उनको कहते हैं, क्यलेडोनियन मॉवाउंटेन्स, उनको कहते हैं, के या इस टाइम के मांटेन्स मिलेंगे जिनको कलिंडिवन मांटेंस कहते हैं ये कहां पर मिलेंगे इस कंडिनेवन कंट्री और स्कॉटलेंड में जादिप आंप Хarmic स्कंडून्वे कंट्रीज एड है। मिलνेंगे क list का कृपकी सिक्टूने इसके पूस्ट किसी कृपकी से जाए है के लिए यह शोड़न शोड़न भाइंड सोड़न फिल्लाइंड होगी यह क्या कहलाते हैं इसकंडिनेवन कंट्रिस कहलाते हैं और स्कॉटलेंड वहां पर चले जाएगे तो आपको केलेडुनियन टाइप ओफ मांटेंड देखने को मिलेंगे जिनका परियोड थी ट्वन्टी मिलियन इयर्स से पहले करा है यह कहलाते हैं हर्शेनियन मांटेंड जैसे कि यह काफी वाइड रेंज के है जैसे कि युराल हुआ युराल कहा है यह पढ़ता है रशिया में जो युएसे जो सारी यह रशिया में पढ़ता है जो युरोप और एसिया को यह डिवैड करता है युराल मिलेगा pennons and whales of britain थीक है यह mountains जो एन उसके बाद horse of germany horse of germany यह Bureau में चले जाहिए यह तो application mountain वहाँ पर मिलेगा यह विश्urn LISA मेお願いします Aplashian mountain मिलेगा, यह सब क्या है, यह सब इस time के ही benय हुए है, थीक है, यह फिर Highlands of, यह फिर, Highlands of Siberia, Highlands of Siberia and China, यह जो बने हुए, यह भी इसी time के बने हुए है, तो जिनको हम Harshinian type of mountains कहते हैं, ठीक है, तो यह पहले के बने हुए हैं, और सबसे, जो young mountain है, यह बने हुए है कर 30 million years ago जिनको कहते हैं Alpine Mountains ये काफी young mountain है क्योंकि उसबसे बाद में बने हुए है जैसे कि Alps Alps Mountain Himalayan North America में चले जाए तो वहाँ पर आपको मिल जाएंगा Rockies South America में चले जाएंगा तो वहाँ पर मिल जाएंगे Andes ये rock system जो है ये सबसे young है और सबसे बाद में मिले हुए है तो इस वज़े से क्या हुआ है कि इनका erosion कम हुआ है क्योंकि सबसे बाद में बने हुए है इनका erosion कम होनी के वज़े से सबसे ज़्यादा highest height वाले ये mountains है, extensive range है ये बहुत पहले कि बने हुए है इसलिए इनका erosion बहुत ज़्यादा हो चुका है इसलिए अब इतने ज़्यादा elevated नहीं है ये बहुत बाद में बने है इनका erosion कम हुआ है इसलिए ये ज़्यादा height वाले देखने को मिलते है आपको पता ही होगा हमालियन, रोकिज, यहाँ पर कासी height वाले आपको picks मिलते है ठीक है तो यह था कि कौन से time पर कौन से किस तरीके के mountain का formation हुआ है उनका classification अब mountain कितने तरीके होते है ताइब सफ mountain इसमें सबसे पहले आता है volcanic mountain उसको बाद में देखते है सबसे पहले हम देखते है fold mountain ठीक है तो fold mountain जो होता है यह कैसे बनता है यह compressive force की वज़ा से होता है fold mountain यह compressive force की वज़ा से होता है और compressive force की वज़ा से क्या होता है कि anti-cline और sin-cline जनरेट होता है compressive force की वज़ा से anti-cline and sin-cline यह जनरेट होता है और इनकी वज़ा से fold mountains बनते है जैसे कि जितने भी alpine mountains, यह जो अभी हमने alpine माूंटें से होते हैं, अल्प्स हो, अल्प्स हो, अन्डिज हो, यह रोंकी वहीज तरी माूंटें से हैं, ठीक है, तो फोल्डिंग के प्रोसेस के वज़ह से, यह mountains बनते हैं, अब यह folding जो होता है, यह कुई तरीके का होते हैं, ठीक है, जैसे कि, यह जो folding का process होता है, ये कई तरीके का होता है, जैसे कि symmetrical fold होते हैं. symmetrical fold हो गया, asymmetrical fold होगा, isocleaner fold होता है, फिर monocleaner fold हो जाएगा, फिर आपको रिकम बेंट हो जाएगा, फिर नैपी यह भी होती है, फिर आपको ओवर्टर्ण देखने को मिलेगा, यह सारे क्या हैं, यह सारे फोल्ड के टाइट से, इस तरीके के फोल्ड्स आपको देखने को मिलते हैं, फोल्ड मांटेंस के रिजन में, क्योंकि फोल्ड्स म बनता है, folding का मतलब होता है bend, ठीक है, दो चीज़े होती है, आप हमेंसे याद रखिएगा, एक होता है folding, और एक होता है falting, यह दोनों एक चीज़ नहीं है, जो folding का process होता है, इसमें, जो crust है, अर्थ crust, उसकी bending होती है, यानि कि वो bend होता है, वो इस तरीके से होगा, यहाँ द crack होता है, faulting में, crack होता है, ठीक है, यहाँ पर crack generate होए, यहाँ पर crack generate होए, यहाँ पर crack generate होने की ग्रेवन कहते हैं, जैसे कि ब्लोग मांटेन में होता है, ठीक है, तो फॉल्टिंग में क्या होता है कि क्रैक होता है, और क्रैक की वज़र से यहां पर मांटेन्स बनते हैं, लेकिन फॉल्डिंग में बिंड की वज़र से मांटेन्स बनते हैं, यहां पर क्रैक नहीं होता है, हम इसा इंब 53 उटेजैं तो यह fuld mountain इसके बाद secondly हम देखते है block mountains म대दॉर भीवरны ऐसे जिसे बता है क्या होता है बेंडिंग्यll होती है और फॉल्टिंग में क्या होती है cracks होती है थीक है तो आपको यहां पर देखने कि मिले गए यहां पर आपको falting देखने को मिलेगी ब्लग मांटेंस कैसे बनते हैं? यह falting से बनते हैं ठीक है यहाँ पर fault बनता है यानि crack zanet होते हैं अब यहाँ पर आपको कुछ यह जानना होगा कि fault कई तरीके को होते हैं कुछ normal fault होते हैं कुछ reverse fault होते हैं ठीक है कुछ trans-current fault होते हैं कुछ normal fault होते हैं कुछ reverse fault होते हैं reverse fault कुछ trans-current fault होते हैं तो normal fault जो बनते हैं जहाँ पर tensile force लगता है जहाँ पर tensile force लगता है यह वहाँ पर normal force बनते हैं अब reverse fold कहां पर बने हैं, यह वहां पर बनते हैं, जहां पर compressive force लगता है, जहां पर compressive force लगता है, यह वहां पर reverse fold बनते हैं, और आपको यह भी पता होगा, यह तो पता हो, आपने पढ़ा होगा कि एक दूसरे तो दूर जाते हैं, तब वो tensile force होता है, जब एक दूसरे के प तो पैरलेल मूवमेंट की वजह से जो फोल्ट बनते हैं वो ट्रांस करेंट फोल्ट होता है तो यहां पर जो प्लेट्स होते हैं उनका पैरलेल मूवमेंट होता है तो पैरलेल मूवमेंट की वजह से जो फोल्ट बनते हैं वो ट्रांस करेंट फोल्ट बनते हैं ठीक है तो इ मांटेन बता है लेकिन ऐसा नहीं है Hang Wars दोनों वजह से भ्लोक मांटेन बनता है लेकिन बस फर्किंए की जो उता है इस tensile force की वजय से जितने block mountain बनते हैं इनकी number ज़्यादा है compressive force के comparison में यानि कि normal fault, normal fault यह ज़्यादा मिलेगा reverse fault से यानि कि tensile force के थुरू block mountain का formation ज़्यादा होता है और वह compressive force के थुरू block mountain का formation जो हता है यह सबसे कम होता है, तो यह है block mountains ब्लोग मांटेने इस तरीके की देखने मिल जाएंगे, इंडिया में भी ब्लोग मांटेन्स हैं, जैसे कि विद्यास, विद्यास अब पूरास, एक्चुलि ये और बाइजन ये ब्लोग मांटेन नहीं है, बाइजन ये फोल्ड मांटेन्स होते हैं, लेकिन दू टे एरोजन, यह क्या है यह BLOCK MOUNTAIN में Convert हो गया है इसके अलावे कुछ VOLCANIC MOUNTAINS जे अधे हैं इस थे data या फिर रोक्स वगरा निकलते हैं उनके accumulation से जो mountains बनते हैं यह volcanic mountains चाहलाते हैं ठीक है तो इस तरह आप जहां volcanic mountains आएंगी वहीं पर मिलेंगे तो सबसे ज़्यादा आपको विल्कनों देखने को मिलता है यह सरकम-pacific build है यानि कि जो specific question है उसका जो पूरा land के तरफ जो उसका टिक है किया तो यहाँ प्रसब्सज़्य ज़्याद पूवल्कै अक्टिविटिटिति- में इस वजह फिर यहाँ पर व्ल्कैनिक मौनटाइद का इसाफ मलेगा जैसे कि मौंटेन क्या पाकशी पर प्रसब्सकिन क्यनक्ला क्टैम जाएगा इक्वादोर मैं है याकम मिल जाएगा कि माइंट पान में है कि मांट माई यून पहुल सारे इक्जांपगश यह आपको मिल जैगा फिलिपान समय कई इसी तरह किसे आपको जब शमात्रा इंडोनेशिया band जहां पर भी आप जायेंगेद फीलिपिने को आपको मलेशिया को आखर में इस तरह के आपको वल्कनिक मांटेंस देखने को Mr के इसके बाद आता है मांटेंश में आप टोप सम्वि mai हैं खुर्टि अवह मोंटेंश कर्थ को यहां पर वेदरिंग होगी and erosion, इसके वज़ज़ से क्या होता है, इन mountains को वेप जाता है, प्रम प्रम इन को क्या होता है, इन को क्या होन इन कै वेदरिंग एmesan की जो भी activities होती है, उनके वज़ज़ से. इसे जो mountains मत उनको कहते है, recidival mountains एंडियकर, décken Benederktu Nu, डेकन प्लाटू में जितने भी मांटेंस होंगे यह क्या होता है यह रेसिडिवल मांटेंस होते हैं उनको इरोजन की वज़े से उनको लोग उनका क्या होके इलेवेशन जो हो गया हो कम हो गया यह क्यालाते हैं आपको रेसिडिवल मांटेंस तो इस तरीके मांटेंस आपको जैसे कि आप समझ लिजे कि जो अप्लेशियन माउंटेन न इसे का या फिर आपने वह देखा जो हमने सबसी सुरू में पढ़ा, कैलिडोनियन कैलिडोनियन मांटेन और हर्शियन मांटेन ठीक है пр私न you mountain ये दोनों mountains जो है ये roll भी दून मान्टेन्स भी आधना कह सकते हैं क्योंकि इनकी में हैं क्यutanります कि इरोज़्न बहुत ज़दा हुआ है कि बहुत से पहले बहुत पहले बने हुए है तो इनका ermeOL rh Verme beingpreneurि से बहुत ज़हें ठीक है अब देखे हैं हम planes ठीक है types of planes यह तिन तरीके का है यहां पर structural plane depositional plane and erosional plane स्मिलेंगे सबसे पहले देखे हैं हम structural planes structural planes वैसे plane होते हैं जहां पर आपको earth movement काफी कम देखने को मिलेगा या फिर नहीं मिलेगा ठीक है तो ऐसे जो planes कहलाते हैं structural planes होते हैं जहां पर crustal movement आपको देखने को नहीं मिलेगा ठीक है यानि कि tectonic activities के वज़े से यह नहीं बनते हैं यह structural planes कहलाते हैं जैसे कि great plane of USA या फिर Central Highland of Australia यह जो planes है यह structural planes होते हैं जहां पर crustal movement के वज़शन नहीं बनते हैं इंतरोख ही क्या होता है इस तरीके से Gently embedded होता है कि इस तर इस तरीके से बने हो गए हैं तो यह structure planes होते है कुछ क्या होता हैender positional planes को Sel में rivers हो, glaciers हो, wind की वज़े से, फिर sea waves की वज़े से क्या होता है, कि sediments को लाकी भी चाया जाता है एक जिगा पर, ठीक है, तो इस तरीके जो होते हैं, यहाँ पर flood plains आपको देखने को मिलेगा, यह flood plains, यहाँ पर aluvial deposits आपको देखने को मिलेंगे, ठीक है, यहाँ पर delta-like structures देखने को मिलेगा, तो इस तरीके से, यह जो बनते हैं, depositional plains, यह agriculture के लिए काफी important होते हैं, जैसे कि आप, हम गंगा डिल्टा की बात करें, ठीक है, जहाँ पर गंगा डिल्टा है, यहाँ पर देखेंगे कि rice और jute काफी होता है, उसी तरह जब आप जिट में जाईएगा, तो वहाँ पर नाइल, जो डिल्टा है, नाइल डिल्टा के, यह नाइल रिवर में, आपको rice और cotton का अगरिकल्चर जागा देखने को मिलेगा, वहीं आप northern चाइना में चले जाहिए, तो वहाँ पर हांगो, रिवर के वज़ज़ से काफी agriculture काफी diverse, वाइट फॉर्म में देखने को मिलती है, तो यह क्या होते हैं, डिपोजिशनल होते हैं, अपने out horse, इनका जो out horse plane होता है, जहां पर इस sediments लाके बिचाते हैं, इस out horse plane में, अगर यह unsorted, unsorted, fluvio, glacial sands बिचाते हैं, glacial sands, अगर यह gravel बिचाते हैं, ठीक है, यह sediments बिचाते हैं, और दूसरी चीज ये कभी-कभी boulders भी बिचाते हैं वहाँ पर, ये दो तरीके के sediments वहाँ पर बिचाया जाते हैं, ग्लाशियोस की वज़े से, ग्लाशियोस के आउट्वर्स प्लेंग में, तो आप देखिए, जब इस तरीके के sediments वहाँ पर बिचाया जाते हैं, उन्सोर्टिट फ्लोगियो ग्लेशियोस सेंड्स या फिर ग्रैवेल, तो इस तरीके sediments की वज़े से, वो जो एरिया होता है, वो बेयर लैंड हो जाता है, यानि कि यहाँ पर अग्रिकल्चर आपको देखने को नहीं मिलेगा, बेयर लैंड, यानि कि वो फर्टाइल एरिया नहीं होगा, फर्टाइल एरिया नहीं होगा, तो वहाँ पर अग्रिकल्चर के डेवलोप्मेंट देखने होगा आपको ज्यादा नहीं मिलेगा, जिससे कि सम पार्ट अफ स्कॉटलेंड, स्कॉटलेंड के कुछ पार्ट इस तरीकी के सेडिमेंट से बना हुआ है, वहीं जब ग्लेशियर्स अपने आउट्वोस प्लेन में बौर्डर्स लाकी बिछाती है, तो यहाँ पर आपको अग्रिकल्चर के यह फर्टाइल होते हैं, तो यहाँ पर अग्रिकल्चर के डेव यहाँ पर मिल जाएगा, जर्मनी में मिलेगा आपको, फिर आपको हॉलेंड में मिलेगा, ठीक है, यहाँ पर क्या हो, ग्लेशियर्स में बौर्डर्स लाकी बिछाया है, इसलिए ग्रिकल्चर के डेवलोपिन वहाँ पर दिखने के मिलता है, अब हम देखते हैं, सी वेप् करते हैं, कि सेडिमेंट को लागे कोस्टल डिजन से बिछाती है, सी वेप्स, यह क्या करते हैं, यह भी सेडिमेंट को कोस्टल डिजन में लागे बिछाती है, जिससे कोस्टल प्लेन का फॉर्मेशन होता है, जैसे कि कोस्टल प्लेन ऑफ नीदरलेंड बेल्जियम, ठीक है तो यह क्या है सारा coastal plane यह बना हुआ है सीवेप्स की सेडिमेंटेशन की वज़े से नीदल लेंड वेल्जियम को जो coastal plane है तो यह सीवेप्स हो गया अब एर की थूरू होता है यह फिर विंड कह लें ठीक है विंड की थूरू होता है जिसको कहते हैं एवलियन यह लें है लाकर बिचाते है यह अनको कहते हैं मिल जाएगा अर्जिंटीना में अर्जिटीना के लोईबस दिखने को मिलेगा तो साहती है तो जहां desert होते हैं वहां तो देखने को मिलता है यह जैसे कि USA का Mosaura Desert जो USA के कहां पर बढ़ता है south-end west direction में पढ़ता है Mosaura Desert यह वहां पर भी आपको देहने को मिलेगा ठीक है तो यह हो गया आपको depositional plains प्लेंस जो डिपोजिशन के थुरू बनता है अब देखते हैं इरोजिनल प्लेंस और इरोजिनल प्लेंस में आपको मेलनी दो चीज़ पढ़ने है एक है प्लेंस और एक है प्लेंस ठीक है इरोजिनल प्लेंस यह थार्ड है इसमें मेलनी दो चीज़ पढ़ने है आपको एक पढ़ना है peniplanes और एक पढ़ना है peniplanes peniplanes जिसको pediment पी कहता है ठीक है तो जी के peniplanes क्या होता है यह सबसे पहली चीज़ कि हुमिट कंडिशन में जहां पर होगा यह हमिट कंडिशन में आपको देखने को मिले। हमिट कंडिशन में अब यह माने जिये कि यह आपका कोई हिल है इस तरीके से, ठीक है यहां दो तरीके सीरोजन होगा, एक तो अपवाड इरोजन होगा, यानि कि इसके हाइड कम की जाएगी, और दूसरा इरोजन होगा ऐसे, यानि कि पीछे की तरफ रिट रिट करेगा, ठी है तिहां पर दो तरीके से ए्लेशन देखने को मिला है एक सब्सक्राइब का पिलेगा तो जहां पर इस कंडिशन में ये दोनों तरीके की जो इरोजन देखने को मिलती हैißt वर्ड इरोजन भी देखने को मिलेगा साथी साथ साथ साइड वर्ड इरोजन भी देखने को मिलेगा ठीक है तो इस तरीके से जो लैंड फॉम्स बनते हैं अब यह क्या होगा यह इसकी हाइट कम होगी दीरी-दीरी कम होते होते यह कम होते होते यह ऐसे हो जाएगी और यहां आपको प्लेन बनता यह इस चोटा यहां पर इस तरीके से मर्मांटनेज स्टक्टर रिखेंगे ए इस तरीके से थोड़े पूरा इरोजन का प्रोसेस चल रहा है इस ओरजन का प्रोसेस में लास्ट में छोटे-छोटे वहां पर land force बच जाते हैं जिसको कहते है monad nox ठीक है तो इस तरीके जो plane बना both erosions की वज़े से यहां पर एक height भी कम हो रहा है यहां पर इसकी side भी कम हो रही है तो इस both erosions की वज़े से जो plane बना इसको कहते हैं penny planes जो humid condition में होते हैं और इस पूरे erosion के cycle में बाद में कुछ चोटे चोटे land force बच जाते हैं जिसको कहते है monad nox उन चोटे चोटे land force को कहते हैं monad nox monad nox आपको यह उसे में काफी मिलेंगे ठीक है अब वहीं pediplements या fit pediments यह क्या होता है यहीं मांटेन है ठीक है इसमें upward erosion आपको देखने को नहीं मिलेगा पहले यह बता दू यह कहां होते है यह semi-arid या फिर arid reasons में होते हैं ठीक है और यह running water के थुरू होते है running water यह humid condition semi-arid condition में running water के थुरू running water के थुरू यहां पर अब देखिए semi-arid condition यहां पर rainfall ज्यादा होगा नहीं तो यहां पर जो rainfall होता है वो कम टाइम के लिए अचानक बहुत ही तेज होता है तो उसके वज़े से क्या होता है कि यहां पर देखिए कि जैसे यहां पर height कम हो जो erosion हुआ यहां पर नहीं होता है यहां पर यह side erosion होता है तो यह side erosion करते-करते यह क्या होगा कि ऐसे यह पीछे retreat करता जाएगा तो एक time ऐसा आएगा कि यह इस तरीके से हो सकता है इदर से side से अगर यह erosion कर रहा है तो तो आप यह देखेंगे कि इस तरीके से इरोजन जो हुआ तो यहां यह इस तरीके से यह प्लेन बन जाता है यह प्लेन बनाना यहां पर यह जो मॉंटन यहां से पहले यहां से पहले राइस कर रहा था अब यह दिरे दिर रिट्रिट करके यहां चला गया तो यहां पर यह प्लेन यह पूरा प्लेन इस plane को कहते हैं pedi-burps, pedi-planes या फिर pediments, चीक है, और यहाँ पर जब erosion के last में इस तरीके से, अब यह भी थोड़ा हो गया, तो इस erosion के last में जो एक यहाँ पर structure देखने को मिलेगा, इसको कहते हैं incelberg, इसको क्या कहते हैं, इसको कहते हैं, इसको कहते हैं incelberg, तो humid condition में, जो बन रहा था, वहाँ पर जो last में बना, erosion के last में landform, उसको कहते हैं मुराड नॉक्स, और उसी तरह से, जो area desemirate condition में erosion के, erosion cycle के last में, जो landforms बनता हैं, उसको कहते हैं, हम incelberg, तो यह है erosional planes, और इस तरीके से chapter 2, complete होता है, जिसलिए उनका, हम next video में मिलेंगे chapter 3 nerd के साथ, तब तक लिए best of luck